नमस्कार आज हम बनाएंगे इडली सांभर और मुंफली की चटनी तो देखिए इसमें बन केजी चावले और हाप केजी उरत की डाल है दोनों को धोकर अच्छे से फूलाने के लिए रख दिये थे आठ घंटा जब फूल गया था तब इसे पीस लिए और साथ में मिथी दान डाल दिये थे दोनों को मिक्स करके पीस लिए और पिसनी के बाद इसे दस से बाड़ा घंटा के लिए रख दिये देखिए और इसमें खमीरा गिया है जितना यह फूलेगा उतना ही अच्छा इडली बनकर तयार होगा उतना ही सौप्ट भी होगा तो इसे एक अलग बरतन म निकाल लेंगे जितना हमें लगेगा उतना ही में नमक और चीनी मिलाएंगे चीनी ज्यादा नहीं मिला आप चाहे तो इसमें हनी भी मिला सकते हैं लेकिन हम हनी नहीं डालेंगे चीनी डालेंगे और साथ में नमक भी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इडली की जो शाचे है उसमे घी या तेल लगा ले रिफाइंड और उसे लगा कर रख देंगे और पाने भी उबलनी के लिए रख देंगे अब चटनी की तैयारी कर लेते हैं देखिए बदाम को पहले ही रोष्ट करके रख लिए थे और छिलका भी अच्छा से निकाल लिए अब गार्लिक और सुखा लाल मिर्च इसमें डाल देंगे और साथ में थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे पीस कर एक पेश्ट तयार कर लेंगे अब इसमें डालेंगे सर्सो का तेल तेल जब हमारा गरम हो जाएगा तो इसमें डालेंगे थोड़ी से सर्सो के दाने और सुखी लाल मिर्च इखिए अब इसमें बदाम का जो पेश्ट है वो डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे जितना हमें लगेगा ज्यादा गाढ़ा नहीं रखेंगे और नहीं ज्यादा पतला रखेंगे और इसे अच्छे से चलाएंगे साथ ही इसमें नमक डाल देंगे स्वादनुसर और इसे अच्छे से चलाते रहेंगे जैसे कढ़ी बनाते उसी तरह ये भी बनता है देखिए जब यह अच्छे से उबल लियागा तो गैस को कर देंगे आफ देखिए चटनी बनकर रेडी हो गया है अब इडली बनाने के लिए तयारी करेंगे पानी को चरहा दिये उबलने के लिए और इडली के साथ से में इडली बैटर डालेंगे और इसमें डाल देने धक्पन को हटाएंगे ध्यान से इते वर्ना हाथ में भाफ इसका लग जाता है एक एक करके सारे सांचेस में ध्यान से लगा देंगे और धक इसे 15-20 मिन तक इसे इस टीम होने देंगे और बीच बीच में इसे चेक कर लिए और इसे अब चेक करते हैं इडली का कितना पक चुका है और इसे इस तरह चेक करेंगे लिए और इसे इस तरह जब इसमें नहीं लगा है तो समझे है इडली हमरा अच्छे से स्टीम हो गया है अब इसे निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे अगर जल्दी आपको तो एक थाली में ठंडा पानी रख लिए और सांचे को रख दें इससे इडली जल्दी निकल जाता है बनिया से ट डूर दी ए हैं औरहर की दाल और उसे अच्छा से रोष्ट कर लिए हैं प्हुन्च करके स्कड़ जाया रख दानगे तोहों सब्सogen दाल जाना है स्टी हा कर दो कर देंगे लों और इसे 10 मिनट तक बखने देंगे से डाल अच्छे से घूल जाता हैं और Kia देखिए डाल पक चुका है अब इसे चेक करते हैं ऐसे अच्छ च्छ से मिलाएंगे नहीं थे कि नहीं देखिए दाल कितना बनियां घूल गया है आइस Wert देखिए कितना अच्छ गूल गया है अब इसे साइड में रख देंगे और सब्जी तयारी करें इसमें डाले हैं सर्षो का तेल और सुखी लाल मिर्च थोरे से मेथी दाना डाले हैं और थोरा से सर्षो का दाना डाले हैं और इसमें डालेंगे कटिवी सब्जी पहले डालेंगे प्याज थोरे से हरी मिर्च गाजर और बीट रूट तमाटर और लॉकी बाद में डालेंगे जब सारी सब्जिया प्राइ हो जाएंगे तब डालेंगे देखिए सब्जी प्राइ हलका हो चुका है इसे ज्यादा नहीं करने इसमें डालेंगे जिंजर गार्ली का पेस्ट और डालेंगे काली मिर्च और जीरा पॉर्डर साथ में डालेंगे सांबर मसाला थोड़ी से और इसमें थोड़ा से पानी डालेंगे इसे अच्छे से चलाएंगे ताकि मसाला जले नहीं जब यह मसाला अच्छे से भून जाएंगे तब इसमें डालेंगे लॉकी बीट रूट और टमाटर पर से थोड़ी से डालेंगे कस्मेरी लाल मेर्चिप कलर के लिए ज्यादा नहीं डालेंगे थोड़ी से डालेंगे देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है अब इसे उतार लेंगे और डाल को चरहा देंगे अब सारे मसाला भूजे हुए सबजी डाल देंगे इसमें और साथ में डाल देंगे लॉकी बीट रूट सारी सबजी डालने के बाद इसमें डालेंगे गरहम पानी अथोरा सा नमक डाल कर अच्छे से मिला लेंगे और इसे एक सिटी लगने देंगे झाल देंगे झाल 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 देखी एक सिटी लग चुका है अब दाल और सबजी अच्छे से पग गया है अब इसमें डालेंगे इमली का पानी और इसे अच्छे से चला लेंगे और साथ ही डालेंगे इसमें कटा हुआ धनिया जाल इडली हो गया है अब इसमें कुछ नहीं करना है एक दम पर्फेक्ट सामबर बहना है कि देखिए इधर इडली भी ठंडा हो गया है अब इससे अच्छे से निकाल लेंगे चमच के मदस से एक करके सारे इडली निकाल लेंगे इतना सौप्ट बना है अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीस हमें सब्सक्राइब कीजेगा और लाइक सेर कीजेगा और कमेंट करके हमें जरूर बताएगा कि हमारी रेसिपी कैसी लगी फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग मे एक नई रेसिपी के साथ